हेलो वाई हो साउथ अफिका टीटोंडी लीग का चोविस्वा मैच जो कि डीएस जी यानि कि डर्वन सुपर जूं पिटोरिया कैपिटल के बीच मैच खेला जाएगा और भाई मेरो लास्ट मैच डर्वन पर से पल्स रॉयल का बीच मैच हुआ था आपको सीधा बोला था कि आपको यहां पर पकड़के चलना है और अभी तो यह मैच मुझे लगता नहीं होगा दूसरा मैच है बारिस ने दो डाला बारिस का किसी का कंट्रोल नहीं है लेकिन लास्ट मैच आपको सीधा बोल लिया था कि डर्वन यहां पर सब्सक्राइब कोई स्टेडियम पे जो कि अब्डेट मिलेंगे क्या होने वाला मैच में जैसा कि मेरा डेली वीडियो देखते हूं मैं ग्रांटी लेता हूं यहां पर क्या को एक भी पैसा का नुकसान नहीं होता है मेरे वीडियो देखके मोटा माल शाप रहे होंगे और दूसरी बात अगर आयल ट्वेडियो को किलिग्राम चैनल दिया है अभी देखलो अभी के लिए वाटसर नमबर थोड़ा प्राइमरी नमबर बंद चला है तो यहां पर दूसरी नमबर पर आप कॉंटेक्ट कर लेना जोंकि सेवन फोर वाटसर नमबर है तीस जनवरी को मैच खिला जाएगा नाइन पीम पे इंड प्रिटोडिया के लिए क्योंकि नीचे 9.9 के साथ है अभी अगर से मैच कैंसल होता है तो इक्वल हो जाएगा लेकिन आठवा मैच प्रिटोडिया कैप्टल खिलने वाले वह डर्वन नहुँआ मैच डर्वन तो ऑल्मोस्ट मतलब क्वालिफाइग कर चुकी है प्ले आप के लिए तो दूस्तों पर मोड अपडेट के लिए मैच अपडेट सेजन अपडेट के लिए तेली मंच के लिए अब बागी बात करेंगे दूस्तों आपके सामने हैं अब स्कूर से मालूं आपको चल जाएगा कैसा पीछे देखो स्टार्टिंग में स्कूर अच्छे लगे क्योंकि पिछ बैलेंस था बैटिंग फैनली पीछ था दो साथ लगे उसके बाद यहां पर विकेट देखो पेसर नौ लिए हैं स्पीनर दो लिए हैं उसके बाद यहां पर देख सकते हो पीछ दीरे दीरे मैंने बोला भी था में वीडियो जो की बनाया था साउथ अपर टी-20 का उसके बोला भी था जैसे जैसे सुलो होता जाएगा मैंच डिफेंडिंग होता जाएगा सेकेंडेंग बैट करना असान नहीं होगा तीरासी पर और 169 तो आसानी से चेस होने वाल है प्रेशर भी कम रहता है तो कापी मतलब स्लो विकेट हो चुका है फर्स्ट पर बैटिंग करना असान है लेकिन सेकेंड पर नहीं चेस करना बहुत मुश्किल है 170-75 पुलास स्कोर इस पीच पे बिलोग एक सो साथ एक सो पैंसाट असान फोकस केजिएगा अभी ज्यादा इस मैच में इस बात का ध्यान रखेगा है तीन मैच खेले जा चुके हैं दो फर्स पैट एक सेकेंड डर्वन एक जीता है दो पिटोरिया ने जीता है पिटोरिया इस इस सीजन देखने को मिले था दोजा च्विस में पिटोरिया जीत के यह देशी से दूसर चार रन बनाया था और 14 चार चार 17 वह मैं जीती थी देशी ने डिफेंट किया और मतलब एक पिटोरिया दो तो मैच हाई सब्सक्राइब काफी रोमांचक मैच हो था पिटोरिया कैपिटल वर से आपको याद होगा तीन रन से जीती थी मैच 25 रन लगेते तो यहां पर आपको टीम लिए अगर देखेंगे दोनों टीम का प्लेयर्स चुक्कि है किस्व महराज कंटीनिव करेंगी कैप्टैंसी बेंस सब्सक्राइब काफी मतलब काफी मतलब तो काफी बैलेंस दिख रही है एज कंपेर टू पिटोरिया के होट रहने वाली है अब देख सकते हो और पिछला मैच का स्कोर बना था इसी पीच पे फर्स्ट बैडवन आईगी तो डिफिनेटली अच्छा कर लेगी पिटोरिया पास थोरा बॉलिंग की कमी है बैटिंग ठीक है बैलेंस लेकिन बॉलिंग के पास कमी है डिफेंट नहीं जो की स्कोर होगा डिफेंट फर्स्ट बैट पर आती है अगर पिटोरिया कैप्टल एक सुसाट सब्सक्र डिफेंट नहीं करा पाएंगे इनके लिए स्कोर्ट चाहिए एक सो असी प्लस डिफेंट कराने के लिए दूसरी बात ध्यान में रखिएगा से सन फर्स्ट बैट के फेवर में आपक अब ध्यान के लिए मैथ्यू है नूर आमत किस्व महराज इंपोर्टन साविंद होगे इस पीनर इंपोर्टन साविंद वेंपरनल आदिल रासिद इंपोर्टन साविंद फिलिफ सॉल्ट कुछ पैट्सन कुछ बॉलर ऑफ सेशन दोनों बेश्ट बैटिंग और बागी अपडेट के लिए मेरे वह सेशन चाहिए नाम से टेलिग्राम से मस्च्वान कीजिए आपको काम देखनों को मिलेगा विश्ट काम ज्याधा रहा है वीडियो से तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में आप से